क्या पवन सिंह कभी पापा नहीं बन सकते? जी हाँ, पवन सिंह पिछले दिनों अपनी माँ के साथ लाइव आए और उस लाइव में उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही जो सोशल मीडिया पर लगातार और बार बार आ रही हैं। तो हम आपको यहाँ ये बता देते हैं कि पवन सिंह से जुड़ी हुई कुछ बातें जो है, जो कि मीडिया में लगातार वायरल होती रहती हैं, उनमें से एक ये बात है कि पवन सिंह क्या पिता नहीं बन सकते, क्योंकि पवन सिंह की पहली शादी जो थी वो चार महीने चली थी और फिर उनकी वाइफ ने उनके घर के कमरे में ही सुसाइड कर ली थी। और उसके बाद पवन सिंह की शादी एक लंबे अंतराल बाद, एक लंबा पीरियड था, उसके बाद उन्होंने शादी ज्योति सिंह से की, लेकिन ज्योति सिंह भी उनके साथ ज़्यादा समय तक नहीं रही और अब वो उनके मायके में है। ऐसा कहा जाता है कि पवन सिंह जो है उनकी वाइफ्स के साथ उनका कनेक्शन नहीं बैठता है, इस वजह से उनकी पहली पत्नी जो थी उन्होंने सुसाइड कर लिया, उनकी दूसरी पत्नी उन्हें छोड़कर चली गई हैं। ऐसे में पवन सिंह जब अपनी एक बात रखते हैं कि उनके पिता का सपना वो पूरा नहीं कर पाए और जिससे वो काफ़ी दुखी हैं, लेकिन माँ का सपना वो ज़रूर पूरा करेंगे एनी how. अब ये कयास लगाया जा रहा है कि पवन सिंह ज्योति सिंह को मनाने क्या फिर से बलिया जाएंगे, क्योंकि ये सभी जानते हैं कि ज्योति सिंह और पवन के जो विचार हैं वो नहीं मिलते हैं और इस वजह से ज्योति सिंह अपने मायके में ही रहती हैं। अब ऐसे में अगर ज्योति सिंह को पवन सिंह मनाते हैं और लेकर घर अपने आते हैं तो एटलीस्ट उनकी माँ का सपना तो पूरा हो ही जाएगा। अब ऐसे में उन्हें ज्योति सिंह को मनाना और अपने घर लेकर आना बहुत ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि उनकी माँ जिस हिसाब से लाइव में रो रही थी उससे ये लग रहा था कि वो खुद चाहती हैं कि पवन के घर जल्द ही किलकारियां गूंजे। तो सभी जो भी पवन के फैंस हैं वो ये ईश्वर से प्रे कर सकते हैं कि पवन और ज्योति का रिश्ता जल्द सुधरे और इन दोनों की सुधरते रिश्ते में ये चीज़ अच्छी हो कि कुछ खुशियां फैंस को और घर वालों को ज़रूर मिले।